अब नई दुनिया स्थापन हो रही है, पुरानी दुनिया खत्म हो जाएगी। पहले क्या होगा? दो बातें बताई, स्थापना हो जाएगी, विनाश हो जाएगा, लेकिन पहले क्या होगा? पहले नई दुनिया स्थापन हो जाएगी, फिर पुरानी दुनिया खत्म हो जाएगी। क्यों ऐसे क्यों? पुरानी दुनिया पहले खत्म हो जाए फिर नई दुनिया स्थापन हो। पहले स्थापन क्यों होगी? अरे मकान पहले पूरा गिराया नहीं जा सकता। मकान को, दुकान को पहले पूरा गिरा दिया जाए, ध्वस्त कर दिया जाए, फिर नए सिरे से बना दिया जाए,
फिर रहने का जगह नहीं मिलेगा।
दूसरी जगह बना लियो, ना बनाओ
नया तो बनाना ही पड़ेगा।
ऐसे ही डोलते विनाश में क्या मकान बना के रहोगे? जब विनाश ताबड़तोड़ शुरू होगा, मौत का बाजार चारों तरफ दुनिया में गर्म होगा, तो मकान बनाने का मौका मिलता है? ये तो छोटा बच्चा भी जानता है। तो बताओ, पहले नई दुनिया स्थापन हो जाए या पहले पुरानी दुनिया भस्म हो जाए? हैं?
पहिले नई दुनिया स्थापना,
पहले नई दुनिया स्थापन हो जाए,
पुरानी दुनिया भस्म हो जाए तो
पुरानी दुनिया पहले भस्म हो जाए। माताओं को तो बहुत दुख मिल रहा है, इसलिए माताएं तो ये चाहती हैं कि पहले पुरानी दुनिया भस्म हो जाए। भाई लोग क्या कहते हैं?
साथ साथ में हो तो अच्छा, साथ साथ में हो तो अच्छा।
हैं? अच्छा अच्छा, कंप्रोमाइज कर लो, साथ साथ होना चाहिए। हैं? नई दुनिया और पुरानी दुनिया का दोनों का काम साथ साथ चलना चाहिए। बेहद का बाप बेहद के बच्चों से बेहद की बातें करते हैं। ये दुकान है, ये मकान है, ये शहर है, ये कस्बा है, ये बाग है, ये बगीचा है, ये तो सब हद की बातें हैं। यहाँ सृष्टि रूपी मकान बेहद का है या हद का है? बेहद का है।
और यहाँ आत्माओं का संगठन रूपी किला पहले बनेगा या स्थूल किला पहले बनेगा?
आत्मा का संगठन।
आत्माओं का संगठन रूपी किला पहले तैयार होता है। और वो कोई स्थूल चीज है या सूक्ष्म चीज है? वो तो सूक्ष्म चीज है। जैसे दुनिया में भी स्थूल मकान बनाते हैं तो पहले मन के अंदर खाका आता है या कागज के ऊपर खींचते हैं या स्थूल में मॉडल बनाया जाता है? पहले मन के अंदर खाका आता है। तो मन के अंदर पहले स्थापना हुई या नहीं हुई? मन के अंदर स्थापना पहले हो गई। तो ऐसे ही बाप आते हैं, हमारी मन बुद्धि रूपी आत्मा के अंदर नई दुनिया का खाका खींच देते हैं कि कैसे तुम नई दुनिया की स्थापना करो। कैसे करो?
स्वस्थिति स्वस्थिति
हैं? स्वस्थिति से। स्वस्थिति कैसे करें? स्वस्थिति बस बिंदी समझ के बैठ जाएं, खाना पीना बंद है फिर? अरे स्वस्थिति के लिए भी हमको कोई सैंपल चाहिए कि नहीं? सैंपल चाहिए कि नहीं जिसे देख करके हम बने हैं? चाहिए। तो जो स्व स्थिति में रहने वाली आत्मा परम पिता है, वो स्वयं ही सृष्टि पर आकर के सैंपल बन करके दिखाता है। वो करणहार भी है और करावनहार भी है। तो मन बुद्धि के अंदर पहले ये स्थापना कराता है। मन बुद्धि की जब एक एकाग्रता हो जाएगी तो ये पांच तत्व भी बाद में जो दुनिया ध्वंस होगी देखने में आवेगी। ये जड़ दुनिया बाद में ध्वंस होगी या पहले ध्वंस होगी? पहले कौन सी दुनिया बनेगी? जो चैतन्य आत्माओं का संगठन है वो पहले तैयार होगा, उसके बाद पुरानी दुनिया का ध्वंस होगा।
जो पुरानी दुनिया है वो जड़ तत्वों की बनी हुई है। जो जड़ तत्व हैं वो अपने को स्वयं परिवर्तन करेंगे या चैतन्य आत्माएं स्वयं को परिवर्तन करती हैं? चैतन्य आत्माएं स्वयं को परिवर्तन कर सकती हैं। उन चैतन्य आत्माओं में भी चौरासी लाख योनियों की आत्माएं हैं। उनमें अगर कंपैरिजन किया जाए तो श्रेष्ठ से श्रेष्ठ आत्मा की जाति कौन सी है? मानवीय। मनुष्य जाति ऊंचते इंसान, ऊंचते ऊंचा आत्मा है। वो आत्माएं जब आत्मिक स्थिति में संगठित रूप में रहना सीख जाएं, तब इस पांच जड़ तत्वों वाली दुनिया का ध्वंस हो सकता है। और वो भी ध्वंस तब होगा जब ये पांच जड़ तत्व सात्विक बने हमारे वाइब्रेशन से। तो तुम्हारी बुद्धि में बैठ गया कि नई दुनिया कैसे स्थापन होती है, पुरानी दुनिया कैसे खत्म हो जाएगी। अक्षरों में कब नीचे ऊपर नहीं कहना चाहिए। ऐसे नहीं कि ब्रह्मा द्वारा स्थापना, विष्णु द्वारा पालना, शंकर द्वारा विनाश। ये एक्यूरेट बोला या गलत बोला? क्या करना चाहिए? पहले ब्रह्मा द्वारा सत्संकल्पों की स्थापना, शंकर द्वारा दुष्ट संकल्पों का विनाश, परचिंतन का विनाश, देह और देह के पदार्थों की स्मृति का विनाश, और फिर पीछे विष्णु द्वारा पालना। पहले विनाश कहना रांग हो जाता है, पहले स्थापना फिर विनाश फिर पालना। तो ये बात एकदम समझाना पक्की कर दो। बहुत बच्चियां हैं जो तोते मिसल याद कर लेती हैं और रट के सुनाती हैं जी ब्रह्मा द्वारा स्थापना, विष्णु द्वारा पालना, शंकर द्वारा विनाश। ये नहीं समझते कि हम राइट बोलते हैं या रंग बोलते हैं। रंग को राइट करना यही तो समझ की बात है।
क्या कहा? हा? रंग को राइट करना यही समझ की बात है। तो दोनों तरह के ब्राह्मण अब है मौजूद हैं। एक तो वो ब्राह्मण है जो बोलते तो हैं त्रिमूर्ति का चित्र समझाते समय क्या, ब्रह्मा द्वारा स्थापना, फिर शंकर द्वारा विनाश। कहां बोलते हैं? शंकर का तो नाम भी लेने से डरते हैं। कहां बोलते हैं शंकर द्वारा विनाश? बोलते हैं? वो तो सीधा सीधा जल्दी जल्दी बोलते चले जाते। ब्रह्मा द्वारा स्थापना, विष्णु द्वारा पालना, शंकर द्वारा विनाश, आगे बढ़ो। तो वो तो हो गए बेसमझ बच्चे। तुम समझदार बच्चों का ये काम है कि जो Unrighteous बोलते हैं उनको Righteous बनाना, रंग को राइट करना, यही समझ है। अक्षर अक्षर अर्थ सहित कहना चाहिए कि पहले ब्रह्मा द्वारा स्थापना, फिर शंकर द्वारा विनाश, फिर फिर विष्णु द्वारा पालना। और ये विष्णु द्वारा पालना आधा कल्प तक चलती रहती है। ऐसे नहीं शंकर द्वारा विनाश आधा कल्प तक चलता रहता है।